तो welcome friends and welcome to this new episode. और यहाँ पर हम थोड़ा अपना कॉन्सेप्ट और क्लियर करेंगे। अभी जो BINDING ENERGY जो सीखी उसके बारे में जो समझा उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा और क्लियर करेंगे, ठीक है। देखो हमारे पास मान लो दो न्यूक्लियस हैं, नाम किस एटम के हैं हम नहीं जानते हैं, हमने बस दो न्यूक्लियस बना लिए, न्यूक्लियस हैं दो, दो न्यूक्लियस हैं। इसमें टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियंस यानी मास नंबर मान लो हैं 10, और इसमें टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियंस मान लो हैं केवल 4, यानी हो सकता है इसमें 5 प्रोटॉन हो या और 5 न्यूट्रॉन हो। और इसमें मान लो 2 प्रोटॉन हैं और 2 न्यूट्रॉन हैं। इस न्यूक्लियस की न्यूक्लियस नंबर 1 और न्यूक्लियस नंबर 2, इस न्यूक्लियस की BINDING ENERGY मान लो है 60 million electron volt. Total BINDING ENERGY इस न्यूक्लियस की है 60 million electron volt. System number 1 है तो हम क्यू वन लिख देंगे यहाँ पर। सिस्टम नंबर 2 यानी कि ये जो न्यूक्लियस है इसकी मान लो BINDING ENERGY हमारी 40 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इससे मतलब आपको क्या समझ में आया? मतलब ये कि कभी जब ये 5 न्यूट्रॉन और 5 प्रोटॉन कभी जब मिलकर ये न्यूक्लियस बनाए होंगे तो उन्होंने 60 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी मास डिफेक्ट यानी मास लॉस के कारण लॉ मतलब रिलीज कर दी, छोड़ दी उसने एनर्जी। अब अगर आज की डेट में हमको इस सिस्टम को यानी इस न्यूक्लियस को जिसमें 10 न्यूक्लियन है, 5 प्रोटॉन 5 न्यूट्रॉन है, अगर हमको इसको तोड़ के इसके सारे प्रोटॉन और न्यूक्लियन न्यूट्रॉन को अलग-अलग निकालना है तो हमको आज की डेट में वापस उसको इतनी एनर्जी देनी होगी, यानी ये इसकी BINDING ENERGY है न्यूक्लियस की। सिमिलरली यहाँ पे जब कभी ये 2 प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन मिलकर जब ये न्यूक्लियस बनाए होंगे तो मास लॉस हुआ होगा न्यूक्लियस बनाने में, वो मास लॉस से क्या हुआ कि एनर्जी रिलीज हुई।
और वो एनर्जी लॉस हो गई। तो अगर आज की डेट में हम इस न्यूक्लियस को तोड़ें और वापस इससे अपने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन वापस निकालें, तो यानी आज की डेट में हमें इस न्यूक्लियस को सेम इतनी एनर्जी वापस देनी पड़ेगी, 40 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कभी ये रिलीज हो गई थी न्यूक्लियस बनाने में, आज अगर हम इस न्यूक्लियस को तोड़ के सारे प्रोटॉन दोनों और दोनों न्यूट्रॉन निकालना चाहें तो हमें सेम अमाउंट में 40 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इस न्यूक्लियस को देनी पड़ेगी। तो ये है बाइंडिंग एनर्जी इस न्यूक्लियस की। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा बताओ दोनों में मोर स्टेबल कौन है? न्यूक्लियस 1 ज़्यादा स्टेबल है कि न्यूक्लियस नंबर 2 ज़्यादा स्टेबल है? बताओ। इसमें, इसमें न्यूक्लियस नंबर 2 ज़्यादा स्टेबल है, न्यूक्लियस नंबर 1 ज़्यादा स्टेबल नहीं है। ये टाइटली बाउंडेड नहीं है, ये ज़्यादा टाइटली बाउंडेड है। इसको तोड़ना हार्ड है, इसको तोड़ना इजी है। इससे तोड़ के न्यूट्रॉन प्रोटॉन अलग कर देना हार्ड है, जबकि इससे इजी है। क्यों? क्योंकि देखो ये 60 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी देखने में तो ज़्यादा है 40 से, लेकिन इसका जो असर है वो कम है। मतलब, मतलब अगर हम 60 million electron volt energy supply करते हैं तो वो मतलब उससे बहुत सारे 10 न्यूक्लियस अलग किए जा सकते हैं, यानी 10 न्यूक्लियन, यानी टोटल, टोटल 10 न्यूक्लियन है ना, 5 प्रोटॉन 5 न्यूट्रॉन। तो इतनी अगर हम इसको सप्लाई कर दें तो इससे 10 न्यूक्लियंस अलग किए जा सकते हैं। यानी एक न्यूक्लियन को अलग करने के लिए सिर्फ 6 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी चाहिए। एक न्यूट्रॉन या एक प्रोटॉन किसी को भी अगर आप निकालो तो एवरेज एनर्जी कितनी चाहिए? 6 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। 10 न्यूक्लियंस के लिए एनर्जी चाहिए तोड़ने के लिए 60 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। भले ही यहाँ पर ये बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा हो, लेकिन एक न्यूक्लियन पर कितनी केबल चाहिए हमको अलग करने के लिए? एवरेज, एवरेज अमाउंट होती है, तो वो चाहिए 6 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 60 डिवाइडेड बाई 10। यानी बाइंडिंग एनर्जी इस न्यूक्लियस की पर न्यूक्लियन, बाइंडिंग एनर्जी एक न्यूक्लियन की, यानी ये इक्वल हुआ बाइंडिंग एनर्जी डिवाइडेड बाई उस न्यूक्लियस का मास नंबर ए, यानी sum of proton plus neutron.
तो BINDING ENERGY PER NUCLEAN या BINDING ENERGY per mass number जो भी है वो इस किस न्यूक्लियस की केवल 6 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। जबकि यहाँ पे आओ, यहाँ पर केवल 4 न्यूक्लियन अलग करने के लिए हमको देनी पड़ रही है 40 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी, यानी सिर्फ एक पार्टिकल को, यानी एक न्यूक्लियन को अगर हम निकालना चाहें, केवल एक न्यूक्लियन को, तो हमको कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी? फोर्टी बाई फोर यानी 10 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। 4 को हटाने के लिए 40, 4 को तोड़ने के लिए अलग-अलग 40 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमको देनी पड़ेगी एनर्जी, यानी एक न्यूक्लियन की जो एनर्जी आई और तोड़ने की वो आई एवरेज 10 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी इससे एक न्यूक्लियन निकालोगे तो इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी एवरेज में, जबकि इससे एक न्यूक्लियन निकालोगे तो केवल 6 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ही काम चल जाएगा। भले ही इसकी टोटल न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी यहाँ पर 60 ज़्यादा हो, लेकिन इफेक्टिवली पर न्यूक्लियन ये ज़्यादा स्टेबल है न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस इज मोर स्टेबल। इसका एक न्यूक्लियन निकालने में आपकी खटिया खड़ी हो रही है, आपको 10 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट देना पड़ रहा है, जबकि ये देखने में तो बड़ा है और बाइंडिंग एनर्जी का अमाउंट ज़्यादा है, लेकिन एक न्यूक्लियन निकालने में एवरेज आपको कम एनर्जी देनी पड़ रही है। तो ये रोल आप देख रहे हैं ना, BINDING ENERGY PER NUCLEAN यानी BINDING ENERGY divided by mass number, ये बहुत धांसू चीज़ है। जिस न्यूक्लियस का BINDING ENERGY total per nucleon यानी एवरेज एक न्यूक्लियन की, यानी अगर आप उसमें मास नंबर से डिवाइड कर दें, जिसकी ज़्यादा होगी जिस न्यूक्लियस की, वो न्यूक्लियस उतना ही स्ट्रांग होगा, उतना ही स्टेबल होगा। BINDING ENERGY PER NUCLEAN decide करता है कि कौन सा न्यूक्ली ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि उसका सिर्फ एक न्यूक्लियन यानी एक प्रोटॉन या न्यूट्रॉन निकालने में कितनी एवरेज एनर्जी लगेगी ये डिसाइड करता है कि किस, कौन सा न्यूक्ली कितना स्टेबल है। तो ये बात आपको समझ में आ गई, BINDING ENERGY PER NUCLEAN। तो BINDING ENERGY PER NUCLEAN stability का सिंबल है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, और I think आज आपका काफ़ी कोर्स हो गया। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।